पवन के अलावा अक्षरा सिंह के जीवन में कितने और उनके एक्स और प्रेजेंट बॉयफ्रेंड रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि अक्षरा सिंह ने कई बार खुले मन से कई इंटरव्यूज़ में अपने रिलेशनशिप के बारे में जब भी बात की है तो उसमें सबसे क्लोज रिलेशन उन्होंने पवन सिंह के साथ ही बताया है। लेकिन और भी कई ऐसे रिलेशनशिप रहे हैं अक्षरा सिंह के जो उन्होंने कभी भी किसी भी सोशल मीडिया पर या यूं कह ले कहीं भी उन्होंने ये नहीं बताया कि फ़लाना एक्टर के साथ उनका रिलेशनशिप था या फलाना व्यक्ति के साथ उनका रिलेशनशिप था। आपको ये बता देते हैं कि अक्षरा सिंह को लेकर पवन सिंह ने शुभांकर मिश्रा के ही पॉडकास्ट में एक बड़ी बात कही थी कि अगर आपका पार्टनर जो कि आपका बहुत ही करीबी है, जिस व्यक्ति के साथ आपका उठना बैठना है, आपको यहाँ ये बता देते हैं कि यहाँ पवन सिंह ने अपना उदाहरण दिया था, लेकिन इशारा उन्होंने अक्षरा सिंह पर किया था। उन्होंने ये कहा कि उसके साथ अगर आपका क्लोज रिलेशनशिप है और उसका घर पर आना जाना है तो आपके फैमिली मेम्बर उसके बैकग्राउंड को लेकर आपको आगाह ज़रूर करेंगे और मेरे परिवार ने वही किया। यहाँ पर पवन सिंह अक्षरा सिंह के बैकग्राउंड की बात करते हैं और ये कहते हैं कि उनका जो परिवार है वो अक्षरा सिंह से खुश नहीं था और कहीं न कहीं यही कारण बना अक्षरा और पवन सिंह के रिलेशन को टूटने का। हम यहाँ ये बता देते हैं कि अक्षरा और पवन सिंह का रिलेशन BHOJPURI इंडस्ट्री में हमेशा चर्चाओं का विषय बना रहता है। अक्षरा का पवन सिंह से भी पहले अगर किसी से रिलेशनशिप था तो लोग कहते हैं उनके पहले को स्टार रवि किशन के साथ था, उसके बाद उनका खेसारी लाल यादव के साथ रिलेशनशिप हुआ और उसके बाद पवन सिंह, पवन सिंह के बाद लोग ये भी कहते हैं कि रितेश पांडे से भी उनका काफ़ी अच्छा क्लोज रिलेशनशिप रहा। लेकिन इन सारे रिलेशनशिप को अगर हटा दें तो सिर्फ अक्षरा हमेशा एडमिट पवन सिंह के रिलेशन को ही करती हैं और ये कहती हैं कि पवन सिंह के साथ वो काफ़ी सीरियस थी। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।